अगर आप डेली वीडियोस, पीडीएफ नोट्स और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ लेना चाहते हैं तो अभी ज्वाइन करिए हमारा व्हाट्सएप ग्रुप। नीचे दिए गए नंबर पे आप हमें कॉन्टैक्ट और व्हाट्सएप करिए। स्टार्ट करते हैं। देखिए, what does a successful teacher look like? एक सक्सेसफुल जो टीचर है वो कैसा दिखता है? अब आप देखिए कि आप अपने मन में सोचिए एक सक्सेसफुल टीचर, आपके मन में कुछ ही टीचर के नाम आएंगे, कुछ टीचर की इमेज बन जाएंगी जिन्होंने बहुत बढ़िया बढ़िया काम किया है। अब आप देखिए कि जब आप किसी स्कूल में या किसी कॉलेज में, जैसे मान लीजिए आपने स्कूल पढ़े हैं, आप कॉलेज में पढ़े हैं, आप यूनिवर्सिटी में पढ़े हैं, सभी टीचर जो आपको पढ़ाते थे तो सभी आपके फेवरेट नहीं होंगे, कुछ ही आपके फेवरेट होंगे वहाँ पे। तो देखिए उनका पढ़ाया हुआ आपको बहुत पसंद आएगा। सक्सेसफुल टीचर ऐसा नहीं है उसको बहुत नॉलेज है वो सक्सेसफुल है, नॉलेज तो है लेकिन वो अपनी नॉलेज को बच्चों तक तो किस तरह से पहुंचाता है वो है सक्सेसफुल टीचर। एक टीचर के द्वारा पढ़ाए गए बच्चे सारे ही पास हो जाएं या वो बड़े ऑफिसर लग जाएं या वो टीचर लग जाएं, यानी कि जो बच्चे बनना चाहते हैं टीचर अगर उन्हें पढ़ा दे, वो बच्चे अपनी मेहनत से कामयाब हो जाएं तो वो होता है सक्सेसफुल टीचर। अब देखिए ये वीडियो अगर आपके काम आ जाए तो हमारी मेहनत सफल हो जाएगी, तो हम भी सक्सेसफुल टीचर कहलाएंगे। आपके द्वारा पढ़ाया गया कोई भी बच्चा या आपके टीचर के पढ़ाया गया, पढ़ा, टीचर के द्वारा पढ़ाया गया कोई भी स्टूडेंट अगर कुछ अचीव कर लेता है अपनी लाइफ में तो वो होता है सक्सेसफुल टीचर। तो देखिए ये है सक्सेसफुल टीचर। तो अब बारी आती है हमारे मेन टॉपिक की, टीचिंग एप्टीट्यूड। अब देखिए टीचिंग एप्टीट्यूड, जब भी आप कोई भी कुछ भी पढ़ें, आप कुछ भी, तो सबसे पहले आप उसका टाइटल देखिए कि जो टाइटल दिया दिया होता है उसका मतलब क्या है, हम पढ़ने क्या जा रहे हैं। आप जब भी कोई चीज़ पढ़ते हैं पहले आप उसका मतलब जानिए, तभी आपको वही चीज़ समझ में आएगी। तो देखिए टीचिंग एप्टीट्यूड जो है वो नाम से ही पता चलता है कि टीचिंग प्लस एप्टीट्यूड, ये दो शब्दों से मिलकर बना है। टीचिंग का हिंदी में मतलब होता है शिक्षण और एप्टीट्यूड का मतलब होता है योग्यता, अभिवृत्ति या कौशल। तो देखिए टीचिंग किस में होती है? टीचर में। एप्टीट्यूड भी होता है उसके अंदर। यानी कि देखिए टीचिंग का मतलब हुआ शिक्षण, एप्टीट्यूड का मतलब हुआ योग्यता या कौशल। यानी कि टीचर के अंदर शिक्षण का कौशल या शिक्षण की योग्यता या शिक्षण की अभिवृद्धि, यानी कि टीचर के अंदर टीचिंग एप्टीट्यूड। अब देखिए शिक्षण होता क्या है।
शिक्षण होता है कि एक टीचर या टीचिंग होती क्या है कि जब एक टीचर अपनी टीचिंग के द्वारा बच्चों को पढ़ाता है। अब देखिए, ऐसा तो है नहीं है कि सारे ही टीचर हैं। अब आप देखिए कि मान लीजिए आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, आपने एमए किया है, एम कॉम किया है, एम बी ए किया है, आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है। अब आपकी क्लास में मान लीजिए सौ स्टूडेंट थे या पचास स्टूडेंट थे। अब ऐसा तो है नहीं कि सारे ही टीचर हैं, कुछ नहीं है, सिर्फ दो या तीन परसेंट जो हैं स्टूडेंट वो आगे जाके टीचर बनते हैं। कारण क्या है, रीज़न क्या है? क्योंकि देखिए सभी में क्या है, टीचिंग एप्टीट्यूड नहीं होता, सभी में एप्टीट्यूड नहीं होता, सभी में टीचिंग एप्टीट्यूड नहीं होता। तो जिन बच्चों में टीचिंग एप्टीट्यूड होता है वो आगे जाके शिक्षण बनते हैं, यानी कि वो टीचर जिनमें टीचिंग एप्टीट्यूड पाया जाता है वो टीचिंग एप्टीट्यूड कहलाता है या उसे कहा जाता है। अब आप देखेंगे कि आपके साथ पढ़े हुए जो स्टूडेंट थे सारे टीचर नहीं बने, कुछ ही टीचर बने हैं। मान लीजिए सौ बच्चों ने एग्ज़ाम दिया। अब आप सिंपल सा देखिए कि Ugc net में हर साल दस या बारह लाख बच्चे जो हैं वो ट्राई करते हैं Ugc net exam देने के लिए, लेकिन उनमें से कुछ ही बच्चों का नेट या जेआरएफ होता है। कारण क्या है कि उनमें कौशल है, उनमें एप्टीट्यूड है। तो ये तो हो गया एग्जाम्पल। अब हम बात करते हैं कि एक टीचर क्लास में टीचिंग एप्टीट्यूड का कैसे इस्तेमाल करता है। अब देखिए क्लास में जब टीचर अपनी टीचिंग के द्वारा बच्चों को समझाता है और बच्चों के आसानी में समझ में आ जाता है, तो वो कैसे करता है? वो करता है अपने एप्टीट्यूड से, यानी कि अपनी योग्यता से। एक टीचर अपने एप्टीट्यूड से, अपनी टीचिंग से हर एक मुश्किल चीज़ को आसान बना देता है। अब आप ये देखिए कि मान लीजिए मैथ्स के सवाल जो हैं बहुत टफ हैं, लेकिन टीचर उसे बहुत आसानी से करवा देते हैं, तो ये किस में आएगा? ये आएगा टीचिंग एप्टीट्यूड में। यानी कि टीचर के द्वारा पढ़ाने का वो तरीका टीचिंग एप्टीट्यूड कहलाता है जो बच्चों के आसानी में समझ में आ जाए। देखिए teaching aptitude, teaching aptitude refers to the basic qualities required to become a successful teacher. आप देखिए कि जो टीचिंग एप्टीट्यूड है वो है क्या, ये रेफर करता है बेसिक क्वालिटी एक सक्सेस, सक्सेसफुल टीचर बनने के लिए। यानी कि अगर आपको एक सक्सेसफुल टीचर बनना है, एक सफल शिक्षक बनना है, तो टीचिंग एप्टीट्यूड उसमें बेसिक क्वालिटी बताता है। यानी कि एक टीचर, अगर, अगर आपको एक सक्सेसफुल टीचर बनना है तो आप में क्या बेसिक क्वालिटी होनी चाहिए, या एक जो सक्सेसफुल टीचर होता है उसमें बेसिक क्वालिटी कौन सी होती है, वो टीचिंग एप्टीट्यूड रेफर करता है। This include qualification, soft skill, intelligence, attitudes and many other qualities expected from a person who wants to become a successful teacher. अब देखिए इसमें होता क्या है, यानी कि टीचिंग एप्टीट्यूड में जो बेसिक क्वालिटीज़ है वो क्या होती हैं, वो होती है क्वालिफिकेशन, यानी कि टीचर कितना पढ़ा है, उसके बाद उनमें सॉफ्ट स्किल इंटेलिजेंस, यानी कि जो उनका इंटेलिजेंस है वो, और उनका एटीट्यूड या उनका व्यवहार जो बच्चों के साथ होता है, और भी बहुत ज़्यादा अदर क्वालिटीज़ जो एक पर्सन में पाई जाती है, वो एक सक्सेसफुल टीचर बनता है। अब आप देखिए कि एक अच्छा टीचर, अगर आपको एक सक्सेसफुल टीचर बनना है, आप में ये क्वालिटी होनी चाहिए, या आपको लगता है कि ये सक्सेसफुल टीचर है उसमें ये क्वालिटी वाकई ही होंगी, यानी कि जिस पर्सन में ये क्वालिटी होंगी, ये बेसिक क्वालिटी होंगी, वो सक्सेसफुल टीचर बनेगा या वो सक्सेसफुल टीचर होगा। तो देखिए क्वालिफिकेशन बहुत ज़रूरी है। अब आपको Ugc NET पढ़ा रहे हैं तो ऐसा तो है नहीं है कि दसवीं बारहवीं का कोई भी स्टूडेंट आके आपको पढ़ा देगा, है ना, या सिर्फ ग्रेजुएशन का पढ़ा देगा। उसके लिए आपको क्या चाहिए? उसके लिए आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, उसके लिए आपके में इंटेलिजेंस होनी चाहिए, आपका एटीट्यूड होना चाहिए और बहुत सारी क्वालिटीज़ आपके अंदर होनी चाहिए। तो मैं बहुत ही आसान भाषा से आपको करवा रहा हूँ, बहुत ही ईजी लैंग्वेज में करवा रहा हूँ कि ताकि आपको कहीं पे दिक्कत ना आए। मीनिंग ऑफ टीचिंग, यानी कि टीचिंग का मतलब क्या है, शिक्षण का अर्थ क्या है। In the field of education, teaching is the concerted sharing of knowledge and experience. अब देखिए एजुकेशन के फील्ड में टीचिंग क्या है, ये है sharing of knowledge and experience. Sharing और शेयरिंग ऑफ नॉलेज क्या है? अब आप देखिए कि टीचर, एक टीचर क्लास में पढ़ाते हैं, वो बच्चों में क्या करते हैं, वो नॉलेज को शेयर करते हैं ना, यानी कि जिस टॉपिक के जिस टॉपिक के लिए, अब जैसे मैं आपको अपनी एग्जांपल देता हूँ, आपको मैं पढ़ा रहा हूँ टीचिंग एप्टीट्यूड। अब जो मेरे माइंड में या मेरे अंदर नॉलेज है टीचिंग एप्टीट्यूड के रिगार्डिंग, वो आपसे मैं शेयर कर रहा हूँ, यानी कि मैं अपनी नॉलेज को आप में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ, यानी कि मैं अपनी नॉलेज को क्या कर रहा हूँ, आप में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ इस वीडियो के ज़रिए। ऐसा ही एक क्लास के अंदर जब टीचर पढ़ाते समय जो उसके माइंड में जो नॉलेज होती है उस टॉपिक के रिगार्डिंग, वो बच्चों के साथ, स्टूडेंट के साथ या एस्पायरेंट के साथ शेयर करते हैं, तो वो होता है शेयरिंग ऑफ नॉलेज। ये किस में आता है? ये आता है एजुकेशन की फील्ड में। ये किसके साथ आता है, किसके द्वारा आता है, किसके ज़रिए आता है, वो आता है टीचिंग के ज़रिए। यानी कि क्लास में एक टीचर टीचिंग के ज़रिए एजुकेशन की फील्ड में अपनी नॉलेज को और अपने एक्सपीरियंस को शेयर करता है, तो वो टीचिंग का मतलब कहलाता है। I hope आपको ये अंडरस्टैंड हो गया होगा। Effective interaction between the teacher and the student. अब देखिए इफेक्टिव इंटरेक्शन होगा टीचर एंड स्टूडेंट के बीच में।
इफ़ेक्टिव इंटरेक्शन का मतलब यहाँ पे क्या है? अब देखिए, मान लीजिए कि क्लास में जो बच्चे हैं और जो क्लास में टीचर पढ़ाते हैं, अब उनमें है क्या? अब उनमें क्या है, देखिए एक इफ़ेक्टिव इंटरेक्शन है ना, यानी कि देखिए कि जो टीचर क्लास में बच्चों को पढ़ा रहे हैं और बच्चे ध्यान से टीचर की बात को समझ पा रहे हैं, तो वो क्या है, वो इफ़ेक्टिव इंटरेक्शन है। इनकी टीचर ने जो समझाया बच्चों ने उसे आसानी से समझ लिया, यानी कि टीचर द्वारा समझाई गई हर बात को बच्चों ने समझा और जब एग्ज़ाम दिया, जब, जब टेस्ट दिया, तब बच्चों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई, तो तब टीचर की जो टीचिंग है वो सक्सेसफुल हो गई। तो क्या है इफ़ेक्टिव इंटरेक्शन? इफ़ेक्टिव इंटरेक्शन का सीधा सा यही मतलब है कि टीचर के द्वारा पढ़ाया गया बच्चों के समझ में आ जाना, वो क्या है, इफ़ेक्टिव इंटरेक्शन। अब देखिए, मान लीजिए टीचर के पढ़ाते समय बच्चों के मन में कुछ क्वेश्चन हो, कुछ डाउट हो, तो टीचर बच्चों के सारे क्वेश्चन के आंसर दे देता है, तो वो क्या है, वो इफेक्टिव इंटरेक्शन ही है। यानी कि स्टूडेंट इंटरेस्ट लेके पढ़ रहे हैं और टीचर भी इंटरेस्ट लेके पढ़ा रहे हैं, तो वह क्या है, इफेक्टिव इंटरेक्शन। देखेंगे, देखिए according to Nelson Mandela, Nelson Mandela को आप जानते ही हैं, ये अफ्रीका के राष्ट्रपति थे जिनको 27 साल जेल में रखा गया, उसके बाद ये वहाँ के राष्ट्रपति बने। तो आप देखिए इनको साउथ अफ्रीका में गांधी के नाम से जाना जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि जैसे यहाँ पे महात्मा गांधी थे तो इनको वहाँ पे साउथ अफ्रीका का गांधी कहा जाता है। So according to Nelson Mandela, education is the most powerful weapon which you can change the world. यानी कि देखिए जो एजुकेशन है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल वेपन है, एक बहुत ज़्यादा शक्ति, एक बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हथियार है जिसके ज़रिए क्या कर सकते हैं आप, वर्ल्ड को चेंज कर सकते हैं। आप देखिए आजकल जो ज़माना है व्हाट्सएप का, फेसबुक का, यानी कि सोशल मीडिया का आजकल ज़माना है, लेकिन पहले ऐसा ज़माना नहीं था। पहले क्या था कि जो जैसे कार्ल मार्क्स राइटर है, मैकियावली है, ऐसे बहुत सारे राइटर हैं। जैसे आप देखिए कि सोक्रेटिस थे सबसे पहले, उसके बाद देखिए फिर सोक्रेटिस का प्लेटो आए, एरिस्टोटल आए। तो इनमें क्या था, इनमें कलम की ताकत थी। यानी कि आप सिंपल सा ये रखिए कि जो इनके थॉट थे जब इन्होंने लोगों तक पहुंचाए तो वहाँ पे क्या होगा, एक रिवोल्ट आ गया, एक रेवोल्यूशन आ गया। तो यही कारण है, यही रीज़न है कि जो एजुकेशन है वो मोस्ट पावरफुल वेपन है जिसके ज़रिए आप वर्ल्ड को चेंज कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि देखिए बिना एजुकेशन के हर एक बंदा जानवर के समान है। अगर उसे एजुकेशन होगी, उसको उसने एजुकेशन ली होगी तो वो समाज में या हमारे सोशल सोसाइटी में रहने लायक होगा। तो देखिए कलम की ताकत यानी कि एजुकेशन एक बहुत बड़ा हथियार है जिससे आप दुनिया को चेंज कर सकते हैं। क्योंकि देखिए हिस्ट्री उठा के देख लीजिए, बहुत सारे रिवॉल्ट जो हैं वो बहुत सारे चेंज हैं इसी के कारण आए हैं। आप देखिए कि जब हमारे भारत की आज़ादी नहीं हुई थी, जब इंडिया आज़ाद नहीं हुआ था, तब देखिए महात्मा गांधी ने पत्रिकाएँ निकाली और बहुत सारे लोगों ने देखिए पत्रिकाएँ निकालते, जो हमारे फ्रीडम फाइटर उन्होंने पत्रिकाएँ निकालते थे, अखबार निकालते थे। तो जो उसमें लिखा होता था, जो उनके थॉट लिखे होते थे, तो उसके ज़रिए ही चेंज आया। तो यानी कि एजुकेशन के ज़रिए आप दुनिया को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद देखिए according to Brubacher in teaching children plays the central role and teacher of optimal. अब देखिए यहाँ पे शब्द आया है ऑप्टिमल। English में ऑप्टिकल का मतलब होता है बेस्ट, हिंदी में कहते हैं इसे सर्वोत्तम या सर्वश्रेष्ठ, यानी कि सबसे बेस्ट। अब देखें यहाँ पे क्या है कि टीचिंग में जो चिल्ड्रन है वो कौन सा रोल निभाते हैं, वो निभाते हैं सेंट्रल रोल, और टीचर क्या करता है, वो बेस्ट रोल निभाता है अपना। अब आप देखिए कि जब क्लास में टीचर पढ़ाता है वो किन को पढ़ाता है, वो पढ़ाता है चिल्ड्रन को या स्टूडेंट को। तो अगर मान के चलिए कि क्लास में ओनली टीचर हो, स्टूडेंट हो ही ना, चिल्ड्रन हो ही ना, तो वो किसे पढ़ाएंगे, वो तो यूजलेस हो गया काम। तो इसलिए किनको पढ़ाना है, कौन सेंटर में है, चिल्ड्रन। अब मान लीजिए क्लास में चिल्ड्रन तो हैं, स्टूडेंट तो हैं, लेकिन टीचर नहीं है, तो तब भी क्लास यूजलेस है। तो चिल्ड्रन को पढ़ाना है वो है सेंट्रल रोल, और टीचर ने पढ़ाना है, टीचर ने बेस्ट रोल निभाना है, टीचर क्या है यहाँ पे ऑप्टिमल। तो ये इसका मतलब है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन ये पूछ सकते हैं आपको एग्जाम में, तो आ सकता है बहुत। According to Gage, teaching as a process of relationship which could which should be did with cooperation. यहाँ पे कॉपरेशन आएगा, ठीक है, कॉपरेशन यहाँ पे आएगा। तो देखिए टीचर जो यहाँ पे जो टीचिंग है वो क्या है, वो एक प्रोसेस है रिलेशनशिप का, ठीक है, कॉपरेशन का। देखिए यहाँ पे क्या है कि क्लास में टीचर भी है, क्लास में स्टूडेंट भी है, तो उनके बीच में क्या है, उनके बीच में क्या है, एक रिलेशनशिप है। टीचिंग क्या है, एक रिलेशनशिप है दोनों के बीच में। टीचर के द्वारा पढ़ाया गया जो, जो भी पढ़ाया गया टीचर के द्वारा, बच्चों ने अगर उसे अच्छे से समझ लिया या बच्चों के मन में जो डाउट था वो टीचर ने समझा दिया, तो वो हो गया एक अच्छा रिलेशनशिप, वो क्या है, कोऑपरेशन। अब देखिए, अब यहाँ पे बारी आती है difference between teaching and coaching. अब देखें यहाँ पे क्या है कि टीचिंग और कोचिंग में फ़र्क क्या है। अब देखिए, पहले बात करते हैं हम टीचिंग की। It provides formal education for students in educational institutes like school, university, college etcetera. यानी कि टीचिंग वो चीज़ है जो फॉर्मल एजुकेशन के अंदर आती है। फॉर्मल एजुकेशन कहाँ पे दी जाती है स्टूडेंट को, जैसे स्कूल, यूनिवर्सिटी या कॉलेज। यानी कि फॉर्मल एजुकेशन क्या है जो स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में दी जाती है, वो है फॉर्मल एजुकेशन, और टीचिंग वहीं पे काम आती है। यानी कि टीचिंग कहाँ पे होती है, स्कूल, यूनिवर्सिटी, कॉलेज, ठीक है। और कोचिंग क्या है, कोचिंग क्या है, it is used in particular subject और स्किल। अब आप मेरी वीडियो देख रहे हो, वो क्या है, वो क्या है पर्टिकुलर सब्जेक्ट के ऊपर या स्किल। यानी कि कोचिंग का मतलब होता है कि आपको खास चीज़ को सीखना। अब देखिए, सभी ने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, यूनिवर्सिटी से, कॉलेज से किया है सभी ने पोस्ट ग्रेजुएशन। अब देखिए उसके बाद क्या होता है कि बारी आती है Ugc net exam डालने की। अब कोई भी कॉलेज ऐसा नहीं है वहाँ पे Ugc net करवाया जाता है, क्योंकि देखिए वो तो फॉर्मल एजुकेशन देते हैं। लेकिन जब हमें किसी कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम की तैयारी करनी होती है तब हमें कोचिंग काम में आती है। कुछ स्टूडेंट खुद पढ़ते हैं सेल्फ स्टडी, और कुछ जाते हैं कोचिंग सेंटर में। तो वहाँ पे क्या है, यानी कि आपको यहाँ पे कोचिंग दी जा रही है। कोचिंग का मतलब है कि अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, आप उसके रेडी कर रहे हो किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए। अब देखिए आप Ugc net कर रहे हो तो वो क्या है, पर्टिकुलर सब्जेक्ट, ये PAPER 1 है, किसी का PAPER 2 अलग से होगा। यानी कि अगर आपको किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करनी है तो उसमें कोचिंग काम आती है। सिंपल सा ये मतलब समझिए। टीचिंग होती है स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में यूज़, और कोचिंग होती है अगर आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करनी है वहाँ पे। It is usually task and performance based. अब देखिए यहाँ पे टास्क एंड परफॉर्मेंस बेस्ड है। टास्क है कि आपको 6 मंथ, आप देखिए कि जैसे Ugc net की ड्यूरेशन होती है 6 मंथ में, 6 मंथ में एक बार एग्ज़ाम करवाया जाता है, यानी कि साल में 2 बार एग्ज़ाम होते हैं सिक्स सिक्स मंथ के गैप में, ठीक है। तो आपको वहाँ पे टास्क है कि आपको 6 मंथ के अपर, 6 मंथ के अंदर आपको अपना PAPER 1 PAPER 2 कवर करना है और आपकी परफॉर्मेंस कैसी है उसी के हिसाब से आपका Ugc net में सिलेक्शन होगा। अब देखिए आपने 6 मंथ में टास्क लगाया, आपने PAPER 1 PAPER 2 अच्छे से कंप्लीट कर लिया। उसके बाद अब अगर आप एग्ज़ाम बढ़िया आपका हो गया, आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रही तो आपका नेट या जे आर एफ क्वालिफाई होगा। अगर परफॉर्मेंस ख़राब रही तो फिर आपका नेट जे आर एफ क्वालिफाई नहीं होता, ठीक है। तो ये फ़र्क है यहाँ पे। टीचिंग है स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में, कोचिंग है किसी कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम की तैयारी के लिए, यानी कि अब जो आप पढ़ रहे हैं वो है कोचिंग।
तो अब हम देखेंगे characteristics ऑफ टीचिंग, यानी कि शिक्षण के, शिक्षण की विशेषताएं या टीचिंग की विशेषताएं कौन सी हैं। तो देखिए, आप देखिए कि टीचिंग में बहुत सारे characteristics होते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारे काम में आती हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं जो इसका पहला characteristics है वो है ए प्रोफेशनल एक्टिविटी, यानी कि टीचिंग क्या है, वो है प्रोफेशनल एक्टिविटी। टीचिंग है प्रोफेशनल एक्टिविटी। ऐसा तो है नहीं है कि कोई भी टीचर आके आपको पढ़ा दे, है ना। स्कूल का टीचर आपको आके Ugc net करवा रहा है, और कोई भी टीचर ऐसा नहीं है, जो इस फील्ड का मास्टर होगा वो आपको ये चीज़ करवाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि एक प्रोफेशनल एक्टिविटी, ऐसा नहीं है कि स्कूल का टीचर आपको आके करा दे, कोई भी एमए का स्टूडेंट है या पोस्ट ग्रेजुएशन का स्टूडेंट है वो आपको आके पढ़ा दे, ऐसा नहीं है। टीचिंग क्या होती है, एक प्रोफेशनल एक्टिविटी होती है। अब देखिए, गवर्नमेंट जो है वो कॉलेज लेवल के लिए क्या करती है, Ugc net का एग्ज़ाम रखती है, और स्कूल लेवल के लिए टेट का एग्ज़ाम रखती है। अगर टेट का एग्ज़ाम क्वालिफाई करेंगे तो हम स्कूल में पढ़ा सकेंगे, नेट का एग्ज़ाम क्वालिफाई करेंगे तो हम पढ़ा सकेंगे कॉलेज में। तो उसको करने के बाद आप पढ़ा सकते हैं। अगर गवर्नमेंट कह दे कि हम कोई भी टेस्ट नहीं रखेंगे तो आप ऐसे ही आ जाओ, तो वहाँ पे देखिए वो प्रोफेशनल एक्टिविटी तो होगी नहीं। तो इसलिए क्या है कि जो टीचिंग है वो एक प्रोफेशनल एक्टिविटी है, यानी कि इसे खास जो टीचर है वो ही करवा सकते हैं। ए स्पेशलाइज्ड टास्क, यानी कि क्या है, ये एक विशेष कार्य है, एक स्पेशलाइज्ड टास्क है। स्पेशलाइज्ड टास्क क्या है, अब देखिए कॉलेज के अंदर एक मैथ का टीचर है, एक पॉलिटिकल साइंस का टीचर है, एक केमिस्ट्री का टीचर है। अब देखिए कि साइंस का टीचर आर्ट्स के सब्जेक्ट नहीं करवा सकता और आर्ट्स के टीचर साइंस के सब्जेक्ट नहीं करवा सकते। अब आप देखिए कि अगर आपको हिस्ट्री पढ़ना है, अगर आपको पॉलिटिकल साइंस पढ़ना है, तो आप मैथ के टीचर के पास तो जाओगे नहीं, आप किसके पास जाएंगे, हिस्ट्री या पॉलिटिकल साइंस टीचर के पास, यानी कि जो आपका सब्जेक्ट है आप उस टीचर के पास जाओगे। जिनको मैथ सीखना है वो मैथ्स के टीचर के पास जाएंगे। तो सही हुआ ना कि स्पेशलाइज्ड टास्क है टीचिंग, ये एक स्पेशलाइज्ड टास्क है, यानी कि जिसका जिस सब्जेक्ट में मास्टरी है वो उस सब्जेक्ट का क्या है, वो स्पेशल टीचर बन जाता है, वो उस चीज़ को अच्छे से करवा पाएगा। अगर आप हिस्ट्री रखते हैं, आप मैथ के टीचर के पास जाएंगे तो वो आपको करवा ही नहीं पाएगा।
उसके बाद encourage student to learn more and more. अब देखिए यहाँ पे टीचिंग में सबसे एक इंपॉर्टेंट बात आती है कि स्टूडेंट को इनकरेज करना किसके लिए, वो लर्न करे ज़्यादा से ज़्यादा। अगर टीचर आपको इनकरेज करे ना तो स्टूडेंट पढ़ेंगे नहीं। अगर मैं आपको कह दूँ आप मत पढ़िए, आप ऐसे ही चलिए एग्ज़ाम देने के लिए, आपका क्वालिफाई हो जाएगा, तो बहुत सारे स्टूडेंट हैं वो करेंगे नहीं। लेकिन अगर मैं आपको यहाँ पे कहूँ कि आप अच्छे से करिए, अगर आपको वाकई ही क्वालिफाई करना है नेट जे आर एफ, देखिए सबसे पहले अगर आप कोई भी एग्ज़ाम देने जाते हैं आप उसकी तैयारी ऐसे करिए कि उसको आप आखिरी बार एग्ज़ाम दे रहे हो, वो आपका लास्ट चांस है, यानी कि आप अपना उसमें बेस्ट दीजिए। तो जितना आप उसे पढ़ते जाएंगे पढ़ते जाएंगे उसमें आपको जो सक्सेस है वो आसानी से मिल जाएगी। यानी कि टीचर का काम क्या है टीचिंग के अंदर स्टूडेंट को इनकरेज करना कि वो ज़्यादा से ज़्यादा लर्न करे, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़े। तो वो एग्जाम्पल दे सकता है कई ची-, अ, कईयों की, जैसे मान लीजिए आपने Ugc net qualify करना है, वो एग्जाम्पल दे दे कि इस बच्चे ने पहली बार में नेट क्वालिफाई किया या पहली बार में जे आर एफ क्वालिफाई किया बिना किसी कोचिंग के, तो आपको इनकरेजमेंट होगा ना कि वो बिना कोचिंग के कर सकता है तो हम कोचिंग के साथ क्यों नहीं कर सकते। तो वो क्या है, इनकरेजमेंट हो गया। एन इंटरेक्टिव प्रोसेस, वही आ गई। इंटरेक्टिव प्रोसेस क्या है, इंटरेक्ट होना। टीचर जब क्लास में पढ़ाते हैं तो बच्चे क्या है, स्टूडेंट क्या है, उनसे इंटरेक्ट होते हैं। इंटरेक्टिव प्रोसेस है ना, टीचर बच्चों को समझा रहा है, बच्चे उसका आंसर साथ साथ दे रहे हैं या बच्चे उसे समझ रहे हैं और टीचर से उस रिगार्डिंग आंसर क्वेश्चन कर रहे हैं, तो वो क्या है, वो इंटरेक्टिव प्रोसेस है जिसमें दोनों इन्वॉल्व है, टीचर और student. Provide formal as well informal education. देखिए टीचर का काम है फॉर्मल एजुकेशन देना, यानी कि स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में जो पढ़ाते हैं वो, और इनफॉर्मल एजुकेशन देना, यानी कि उसका काम ये नहीं कि आपको वो पढ़ा दिया बात ख़त्म, लेकिन आप सोशल सोसाइटी में कैसे रह रहे हैं, दूसरों के साथ कैसे बिहेव करना है, वो भी आपको साथ में सिखाएंगे। जैसे मान लीजिए क्लास में बच्चे बैठते हैं तो टीचर पढ़ाते हैं, बच्चे कैसे बैठे, किस हिसाब से बैठें, कैसी लैंग्वेज यूज़ करें, कैसे बड़ों से बात करें, सब कुछ इसमें सिखाया जाता है। टीचिंग is a tool, ठीक है, to help students to adjust him in society and environment. अब देखिए कि टीचिंग एक टूल है जो स्टूडेंट्स की हेल्प करता है सोसाइटी में उनको एडजस्ट होने के लिए। सोसाइटी देखिए, सोसाइटी क्या है, जहाँ पे हम रहते हैं, सोसाइटी हमारे से ही स्टार्ट होती है।
सोसाइटी का मतलब हम, हमारा आस पड़ोस, हमारे रिश्तेदार, हमारे सगे संबंधी, हमारे दोस्त, हमारे रिलेशन में जितने भी पर्सन हैं वो क्या है सोसाइटी, या जितने भी नहीं हैं वो क्या है सोसाइटी। हम देखिए सोसाइटी के रूल होते हैं ना, सड़क पे चलने के लिए सड़क के रूल होते हैं कि आपको गाड़ी अच्छे से चलानी है, टेढ़ी मेढ़ी चलाएंगे चालान कटेगा। तो ऐसे ही सोसाइटी में रहने के लिए आपको क्या है, आपको एडजस्टमेंट की ज़रूरत है। वो क्या करते हैं, टीचिंग। टीचिंग देखिए ये परिवार से भी होती है, आपकी फैमिली से, और टीचर के द्वारा भी। ये मतलब हो गया कि जो टीचिंग है टीचर के द्वारा जो दी जाती है वो बच्चों को या स्टूडेंट को सोसाइटी में रहने के लायक बनाते हैं। अब बारी आती है ऑब्जेक्टिव्स ऑफ टीचिंग, यानी कि शिक्षण के उद्देश्य क्या हैं, टीचिंग के ऑब्जेक्टिव्स है क्या। तो यहाँ पे देखिए पहला क्या है, to shape behaviour and conduct, यानी कि शेप देना किसे, बिहेवियर के। देखिए स्टूडेंट के बिहेवियर को और स्टूडेंट के कंडक्ट को। कंडक्ट का मतलब होता है आचरण, बिहेवियर का मतलब होता है व्यवहार। यानी कि स्टूडेंट के बिहेवियर को और कंडक्ट को क्या है, शेप देना। अब आप देखिए कि शेप का मतलब क्या है। अब आप देखिए कि मान लीजिए कि स्टूडेंट का बिहेवियर क्लास में अच्छा नहीं है, कारण क्या है, उसका रीज़न क्या है कि स्टूडेंट को जो चीज़ें वो समझ में नहीं आ रही। यानी कि मान के चलिए कि स्टूडेंट को हिस्ट्री नहीं आ रही, स्टूडेंट को मैथ समझ में नहीं आ रहा, तो जिसकी वजह से उसका बिहेवियर जो है वो चेंज हो रहा है। तो उसको सही करने के लिए वो क्या करेंगे, उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, उसको वो शॉर्टकट ट्रिक्स बताएंगे याद करने के भी और क्वेश्चन करने के लिए। अगर वो उसे अच्छे से कर लेगा, वो उसे चीज़ आ जाएगी स्टूडेंट को, उससे क्या होगा, उसका बिहेवियर चेंज हो जाएगा और उसे शेप मिल जाएगी। To improve learning skill of student, देखिए लर्निंग स्किल ऑफ स्टूडेंट उसे इम्प्रूव करना। एक स्टूडेंट, एक होता है हार्ड वर्क, एक होता है स्मार्ट वर्क, ठीक है। हार्ड वर्क होता है कि आपने Ugc net की तैयारी की, आपने दस किताबें पढ़ ली, लेकिन रिजल्ट क्या आया, ज़ीरो। क्योंकि आपने हार्ड वर्क किया, आपने रट डाला सब कुछ, एग्ज़ाम में कुछ नहीं आया। स्मार्ट वर्क क्या है कि आपने लिमिटेड चीज़ पढ़ी जो आपके काम की थी और उसी को अच्छे से किया तो आपका एग्ज़ाम हो गया क्वालिफाई। हार्ड वर्क में हम फालतू की बहुत सारी चीज़ें पढ़ लेते हैं जो हमारे काम की होती नहीं है। स्मार्ट वर्क में हम उतना ही पढ़ते हैं जितना हमें काम का है, ठीक है। आप देखिए कि स्मार्ट वर्क में आप यूट्यूब की वीडियो देख सकते हैं टाइम मैनेजमेंट के लिए, उसके अकॉर्डिंग आप काफ़ी कुछ डिजिटल जो पढ़ाई कर सकते हैं डिजिटल माध्यम से, डिजिटल ज़रिए से, और काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो स्मार्ट वर्क के अंदर आती है। यानी कि कम समय में बेहतर चीज़ करना क्या है, स्मार्ट वर्क।
तो देखिए लर्निंग स्किल्स जो है वो उसे इम्प्रूव करना कैसे, detect errors in the statement. अब देखिए जो स्टूडेंट हैं, जो उनके जो एरर्स आते हैं, ठीक है, ये उनके जो एरर्स हैं, यानी कि जो उनकी गलतियां हैं, तो उनको पकड़ना कि स्टूडेंट कहाँ पे गलती कर रहे हैं कि ताकि वो आगे से ना करें। उसके बाद देखिए classify facts, events, terms and concept. अब देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ये है कि क्लासीफाई फैक्ट हो गया ना, इवेंट्स, टर्म एंड कॉन्सेप्ट, यानी कि देखिए जो फैक्ट्स हैं, यानी कि जो फैक्ट्स हैं और जो टर्म्स हैं, जो कॉन्सेप्ट हैं, उन्हें अच्छे से समझाना कि कोई कहानी पढ़ी उसमें क्या इंपॉर्टेंट है, या आपने कोई चीज़ पढ़ी उसमें क्या इंपॉर्टेंट है उसे अंडरलाइन किया, ठीक है, वो किसके ऊपर बेस्ड है, वो कॉन्सेप्ट है कि जैसे हम टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ रहे हैं तो क्या है ये कॉन्सेप्ट, क्या है टीचिंग एप्टीट्यूड का, वो चीज़ें उनको बताना। उसके बाद identify relationship between cause and effect, यानी कि रिलेशनशिप किसके बीच में, कॉज एंड इफेक्ट के बीच में, ठीक है, यानी कि जो चीज़ है, कॉज एंड इफेक्ट क्या है, जो चीज़ है वो क्यों है, किसके कारण है, रीज़न क्या है, वो ऐसी क्यों है, उसको पहचाना। उसके बीच में, यानी कि दो चीज़ों के बीच में आपस में रिलेशनशिप है क्या, वो क्यों था, क्या था, वो सब कुछ बताना, वो क्या है, आइडेंटिफाई रिलेशनशिप। किसके अंदर आएगा, लर्निंग स्किल को इम्प्रूव करने के लिए। आप टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ते हैं, क्यों पढ़ते हैं कि ताकि आपको पता चल सके कि स्कूल कॉलेज में टीचर कैसे पढ़ाते हैं और आप कैसे पढ़ाएंगे। सो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट है create interest in the study, यानी कि स्टडी के अंदर क्या है, इंटरेस्ट पैदा करना। अब देखिए बच्चों को सबसे मुश्किल क्या लगता है इंडिया में, देखिए सत्तर परसेंट स्टूडेंट को मुश्किल लगता है मैथ्स। वो कहते हैं दसवीं के बाद या टेंथ के बाद मैथ बिल्कुल नहीं करना, बिल्कुल बेकार है, तो उनका वहाँ पे इंटरेस्ट नहीं है। अगर देखिए कि आपका हिस्ट्री में इंटरेस्ट ना हो, आपका मैथ में इंटरेस्ट ना हो, तो उसको इंटरेस्ट को कौन क्रिएट करेगा, वो करेगा टीचर। किसके द्वारा, टीचिंग के द्वारा। अब देखिए मान लीजिए आपका किसी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं है, मान लीजिए आपका हिस्ट्री में इंटरेस्ट नहीं है, तो कैसे इंटरेस्ट पैदा करेंगे, write articles on related topic. यानी कि देखिए अगर आपका हिस्ट्री में इंटरेस्ट नहीं है तो आपको हिस्ट्री का टीचर एक ऐसे टॉपिक दे देंगे उसके ऊपर आर्टिकल लिखने के लिए, और आप उस टॉपिक के ऊपर जब आप लिखना स्टार्ट करेंगे तो आप बहुत अच्छे से लिखेंगे और लिखते लिखते आपको वो चीज़ की वैसे ही नॉलेज हो जाएगी। यानी कि आपका इंटरेस्ट नहीं है लेकिन फिर भी आपको वो चीज़ करनी पड़ रही है। जब आप उस चीज़ को करेंगे तो आपको वो चीज़ मज़ा देने लगेगी, वो चीज़ आपको आसान लगने लगेगी, तो आपका उसमें इंटरेस्ट पैदा हो जाएगा।
Participate in historical drama and historical occasion. अब देखिए हिस्टोरिकल ड्रामा या हिस्टोरिकल ओकेजन जो है उसमें पार्टिसिपेट करना। अगर मान लीजिए कि आप फ्रीडम फाइटर, जैसे मान लीजिए आपका स्कूल है, कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, कोई वहाँ पे आपको आपका एनुअल फंक्शन है, कुछ भी फंक्शन है, तो वहाँ पे कुछ ड्रामा है या कुछ हिस्टोरिकल ड्रामा है जहाँ पे आपको पार्टिसिपेट करवाया जाता है। जिसका इंटरेस्ट नहीं है उसको करवाया जाता है। जैसे कोई मान के चले कि आज़ादी के टाइम का वो ड्रामा दिखा दिया, उसमें कुछ अंग्रेज़ बन जाएंगे, कुछ उसमें फ्रीडम फाइटर बन जाएंगे, है ना। तो बच्चे जब उस चीज़ में पार्टिसिपेट करेंगे तो उसको उस चीज़ को समझने में बहुत सारे बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी कि ये चीज़ ऐसे ही हुई होगी। यानी कि हिस्टोरिकल ड्रामे में पार्टिसिपेट करेंगे, आपको वो चीज़ आसानी से समझ में आ जाएगी। रीड हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट मैप्स। देखिए हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट जो मैप्स हैं वो पढ़ेंगे, जब आप वो पढ़ेंगे वो आपको बहुत आसानी से याद हो जाएंगे। यानी कि जो स्टूडेंट का हिस्ट्री में इंटरेस्ट नहीं है, अगर वो उसके डॉक्यूमेंट्स पढ़ेगा, मैप्स पढ़ेगा, नक्शे देखेगा, तो उसमें उसमें क्या है, बहुत इंटरेस्ट पैदा हो जाएगा। उसके बाद देखिए ऑब्जेक्टिव्स ऑफ टीचिंग। इसमें क्या है, देखिए देखिए हम इसी को कंटिन्यू कर रहे हैं ऑब्जेक्टिव ऑफ टीचिंग को। डेवलपमेंट ऑफ एटीट्यूड्स। अब देखिए एटीट्यूड्स को क्या है, डेवलप करना। Know about other religion and faith. अब देखिए उनको बताना कि जिस समाज में, जिस सोसाइटी हम रहते हैं, उनके जो अदर जो रिलीजन है, जो अदर लोगों के जो विश्वास हैं, उनके बारे में बताना। जैसे देखिए हमारे समाज में क्या है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी लोग रहते हैं यहाँ पे। तो उनके बारे में बताना कि उनका धर्म क्या है, उनकी किस में आस्था किस में है, ठीक है, फेथ किस में है। देखिए जैसे मंदिर मस्जिद जाते हैं, चर्च जाते हैं, ठीक है, गुरुद्वारे जाते हैं, तो अलग अलग धर्मों के जो जब हम जो टीचर बताते हैं कि ये मंदिर है, यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे जाएंगे, ठीक है, उनके बारे में बताना है कि सभी धर्मों के बारे में बताना और उनके विश्वासों के बारे में बताना, उनके फेथ के बारे में बताना। Show respect towards other people way of life and ideas. अब देखिए कि जो दूसरे लोगों के जो विचार हैं, जो दूसरे लोगों के जो आइडियाज़ है, जो उनका वे ऑफ लिविंग है, उसके बारे में क्या है, रिस्पेक्ट करना सिखाना। अब देखिए मान लीजिए कि आप किसी की बुक पढ़ते हैं, उसका देखिए उसमें उसमें उन्होंने क्या रखा होता है, अपना उन्होंने एक आइडिया दिया होता है, एक उसमें उन्होंने अपना एक अनुभव, जैसे हम कहते हैं ना कि उन्होंने अनुभव दिया होता है, अपना एक्सपीरियंस दिया होता है वहाँ पे। अब देखिए आप जैसे जी रहे हैं अपनी सोसाइटी में, कुछ है गर्म स्वभाव के, कुछ है नरम स्वभाव के, ठीक है। तो सभी की इज्जत करना, सभी का जो ज़िंदगी जीने का जो नज़रिया है, जो वे ऑफ लाइफ है, जो आइडियाज़ है, उनको क्या है, रिस्पेक्ट देना। ऐसा नहीं है कि आप उनके ऊपर बात थोप दो कि हाँ जो मैंने कहा वो सही है, जो आपने कहा वो गलत है, ऐसा नहीं है। आप सबकी बात जानिए, फिर उसके बाद किसी आप निचोड़ के ऊपर पहुंचिए। Establish establish friendship with other people. आप देखिए दूसरे लोगों के साथ क्या है, आपको फ्रेंडशिप या दोस्ती करना। अब देखिए अगर आप समाज में या सोसाइटी में अकेले रहते हैं तो आप कभी नहीं रह पाएंगे, तो आपको क्या है, अपने दोस्त बनाने पड़ेंगे साथ में। तो आप देखिए कि आपके जो दोस्त हैं, आप उनसे अगर अपनी बात शेयर करेंगे या दोस्त आपसे अपनी बात शेयर करेगा या आप कोई टॉपिक जो है आपस में डिस्कस करेंगे, तो आपको हर एक के पॉइंट ऑफ व्यू को देखने का मौका मिलेगा और उसके बाद उसकी जो नॉलेज है वो जानने का मौका मिलेगा। यानी कि अगर आपको सोसाइटी में रहना है तो आप क्या करेंगे कि आप आपको उनसे फ्रेंडशिप करनी पड़ेगी, अपना एक दायरा बढ़ाना पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था टीचिंग एप्टीट्यूड में। तो नेक्स्ट हम टॉपिक करेंगे स्वयं का।